Rajasthan Royals के खिलाफ मुकाबले में Delhi Capitals ने 6 विकेट से जीत हासिल की। दिल्ली के कप्तान श्रेयस अय्यर ने टॉस जीतकर पहले गेंदबाजी का फैसला किया और अजिंक्य रहाणे के शतक और स्टीव स्मिथ की हाफ सेंचुरी ने उस फैसले को कुछ हद तक गलत साबित भी कर दिया। राजस्थान ने 6 विकेट पर 191 रनों की चुनौतीपूर्ण स्कोर बनाया और दिल्ली को मुश्किल में डाल दिया। हालांकि दिल्ली ने इस स्कोर का करारा जवाब दिया। शिखर धवन ने धमाकेदार शुरुआत की और इसके बाद Rishabh Pant ने अपने ही अंदाज में मैच को खत्म किया। दिल्ली ने 4 गेंद बाकी रहते 4 विकेट पर 193 रन बनाकर मैच जीत लिया। इसके साथ ही दिल्ली IPL पॉइंट्स टेबल पर टॉप पर पहुंच गई। अपनी दमदार 78 रनों की पारी के बदौलत दिल्ली को राजस्थान पर जीत दिलवाने वाले Rishabh Pant World Cup team में सिलेक्शन न होने की बात को भुला नहीं पाए हैं। मैच के बाद पंत ने खुद इस बात का जिक्र किया। पंत ने कहा कि सिलेक्शन का मसला उनके दिमाग में घूम रहा था। पंत ने 36 गेंदों में 78 रन बनाकर दिल्ली को Rajasthan Royals पर 6 विकेट से जीत दिलाई। मैच के बाद उन्होंने कहा, मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, टीम की जीत में योगदान देना अच्छा लगता है। मैं झूठ नहीं बोलूंगा, लेकिन चयन का ख्याल मेरे दिमाग में लगातार था। पंत ने आगे कहा, मैंने अपने खेल पर फोकस किया और इसका फायदा मिला। विकेट अच्छा था और मैंने इसका फायदा उठाया। हमारे टीम में सभी को अपनी भूमिका पता है और सहयोगी स्टाफ बताते भी रहते हैं। बता दें कि भारत की World Cup टीम में दिनेश कार्तिक को पंत पर तरजीह दी गई है। इस पर Cricket फैंस और दिग्गजों की मिलीजुली प्रतिक्रियाएं सामने आई हैं। पूर्व खिलाड़ी सुनील गावस्कर ने कहा था, पंत की मौजूदा फॉर्म को देखते हुए उन्हें टीम में जगह ना मिल पाना थोड़ा हैरान करने वाला है। टॉप 6 में बाएं हाथ का एक बल्लेबाज होना गेंदबाजों के खिलाफ फायदेमंद साबित हो सकता था। इसके बाद बीसीसीआई ने बताया कि Rishabh Pant को भारत के स्टैंड बाई खिलाड़ी के रूप में रखा गया है। पंत के साथ साथ अनुभवी बल्लेबाज अंबाती रायडू और तेज गेंदबाज नवदीप सैनी भी स्टैंड बाई पर हैं। अंबाती की जगह टीम में विजय शंकर को मौका दिया गया है। हालांकि अगर सिलेक्शन की बात करें तो Rishabh Pant पर एक पॉजिटिव प्रभाव ही देखने को मिल रहा है। उनकी दमदार बैटिंग के वजह से दिल्ली अब प्लेऑफ में अपने जगह बनाने से महज एक कदम दूर है। कयास लगाया जा रहा है कि Delhi Capitals इस बार IPL की ट्रॉफी भी अपने नाम कर सकती है।